Welcome to Shreejifood. आज मैं आपको एकदम टेस्टी और फ्लेवरफुल undhiyu cooker में किस तरह से बनाना है वो सिखाने वाली हूँ। कुकर में सिर्फ तीन ही विसल में undhiyu रेडी हो जाता है, तो उसे बनाना बहुत ही इजी है। मैं कई सालों से undhiyu cooker में भी बनाती हूँ, तो आज मैं वो मेथड आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और undhiyu में जो मुठिया यूज़ होता है वो दो तरह का होता है। एक गेहूं का जो कोर्स आटा होता है उससे बनता है, तो वो रेसिपी मैंने पहले ही चैनल पे बताई है। और आज जो दूसरी मेथड है जो चने के आटे से मुठिया बनता है वो भी मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ। तो कुकर में undhiyu किस तरह से बनाना है और चने के आटे से मुठिया किस तरह से बनाना है वो दोनों रेसिपीज़ आज आपको एक ही वीडियो में सीखने को मिल जाएगी। तो चलिए कुकर में एकदम टेस्टी और फ्लेवरफुल undhiyu किस तरह से बनाना है वो हम देख लेते हैं। Subji बनाने के लिए ये मैंने दाने और Papdi लिए हैं। दाने में मैंने सुरती Papdi के दाने, वाल Papdi के दाने और फ्रेश तुअर के दाने लिए हैं। और Papdi जो आती है दो तीन तरह की, वो सारी हमें लेनी है और उसे काट के लेना है। और रतालू, शकरकंद, सूरन और आलू को हमें मीडियम साइज़ का कट कर लेना है। बड़े बैंगन, छोटे वाले बैंगन और जो हरी मिर्च आती है जो ज़्यादा स्पाइसी ना हो, जो हम अचार के लिए यूज़ करते हैं, वो हमें लेनी है। अदरक, हरी मिर्च और धनिया को मैंने क्रश कर लिया है। आप लहसुन खाते हो तो वो भी इसी टाइम पे इसमें क्रश कर ले। ये स्टफ़ करने के लिए मसाला बनाना है जिसमें चने का आटा, रूटीन के मसाले, हरी मिर्च का पेस्ट, sugar और थोड़ा तेल है। टमाटर को मैंने क्रश कर लिया है। अब सबसे पहले हमने जो काले बैंगन लिए हैं बड़े वाले, वो हम आलू में कट कर लेंगे इस तरह से छोटे-छोटे। अब जो छोटे बैंगन है उसे भी हम कट कर लेंगे। इस तरह से हमें उसे चार कट कर लेना है और चेक कर ले। और मिर्ची को हमें साइड से एक कट कर लेना है। Ingredients की पूरी डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो आपको वहां से पूरी डिटेल मिल जाएगी। मसाले को हम एक बार मिक्स कर लेंगे। अब उसे हम बैंगन और मिर्ची में स्टफ कर देंगे। ज़्यादा दबा के हमें मसाला स्टफ नहीं करना।
इसी तरह से मैं सारी मिर्ची और बैंगन स्टफ़ कर लेती हूँ और बाकी का बचा हुआ मसाला हम सब्जी में यूज़ कर लेंगे। मुठिया बनाने के लिए ये मैंने हाफ कप मेथी की भाजी को साफ करके लिया है। इसमें हाफ कप चने का आटा ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, थोड़ी सी हल्दी, वन टीस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा garam masala, वन टीस्पून तिल, चुटकी भर खाने का सोडा, वन टीस्पून हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। आप अगर लहसुन खाते हो तो वो भी इस टाइम पे ऐड कर दें। One teaspoon sugar, half teaspoon जितना नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो वन टेबलस्पून जितना गेहूं का कोर्स आटा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसमें वन टेबलस्पून oil ऐड करके इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। oil इसमें ऐड किया है और मेथी में भी मॉइस्चर होता है तो पानी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाथ में थोड़ा सा oil लगा के अब इसमें से हम बॉल्स बनाएंगे। इस तरह से मीडियम साइज़ के हम बॉल्स बना लेंगे। मैंने oil पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसे मीडियम गैस पे फ्राई करना है। हमने सोडा ऐड किया है और हम इसे जब सब्जी में ऐड करेंगे तभी भी ये थोड़ा और बड़ा होगा, तो हमें इसे मीडियम साइज़ का ही बनाना है। तीन से चार मिनट के बाद ये अपने आप ही ऊपर आने लगेंगे। एक बार इसे चला लेंगे। इस तरह से हमें इसे फ्राई करना है।
हर रोज़ इस तरह के नए नए वीडियो सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में दिए हुए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनका धन्यवाद।
बनाने के लिए अब सारी चीज़ें रेडी है। मैंने बैंगन और मिर्ची भी स्टफ़ कर ली है और जो हमने मुठिया बनाया है वो भी ठंडा हो चुका है। ये अभी चने का मुठिया हमने बनाया। पहले हमने ये गेहूं के आटे से मुठिया किस तरह से बनाना है वो भी सिखाया था, तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहां से उसका वीडियो देख सकते हैं। मैंने कुकर में चार से पाँच टेबलस्पून oil और हाफ टी स्पून राई ऐड करके गरम करने के लिए रख दिया है। अब उसमें वन टीस्पून अजवाइन ऐड करेंगे।
अब गैस की फ्लेम स्लो करके दो टीस्पून हल्दी ऐड कर देंगे। हल्दी oil में ऐड करने से आपको सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा मिलेगा। जो पेस्ट हमने बना के रखा था धनिया का, वो इसमें ऐड कर देंगे और एक मिनट पका लेंगे। टोमेटो की प्यूरी इसमें ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम मीडियम करके इसे भी दो मिनट पकने देंगे। बीच में एक बार हम चला लेंगे इसे। मैंने बताया उस तरह से लहसुन खाते हो तो लहसुन भी आप धनिया के साथ ही क्रश कर ले। दो मिनट के बाद इस तरह से oil रिलीज होने लगेगा तो गैस की फ्लेम स्लो करके अब हम इसमें सब्जी ऐड कर देंगे। स्वाद अनुसार नमक मैंने ऐड कर दिया है। अब इसे मिक्स कर लेंगे। दो मिनट ऐसे ही रहने देंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून धनिए और जीरे का पाउडर, दो टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर या अपने घर के टेस्ट के हिसाब से आप ले सकते हैं। इसे मिक्स कर ले। एक मिनट और पका लेंगे ऐसे ही। अब हम इसमें हाफ कप जितना पानी ऐड करेंगे। हमने इसमें बैंगन, टमाटर और Papdi ऐड की है तो इसमें से भी थोड़ा सा पानी रिलीज़ होता है, तो हमें ज़्यादा पानी अभी ऐड नहीं करना। सही तरह से इसे लेवल में कर ले। अब इसका ढक्कन बंद कर देंगे। और गैस की फ्लेम मीडियम रख के अब हम इसकी दो विसल कर लेंगे। दो विसल के बाद मैंने कुकर को ओपन कर लिया है। सब्जी को एक बार मिक्स कर लेंगे।
अब बैंगन, मिर्ची और मुठिया इसमें ऐड कर देंगे। जो मसाला बचा था वो इसमें ऐड कर देंगे। तीन से चार मुठिया का मैंने चूरा बनाया है। चूरा इस तरह से ऐड करने से सब्जी को थोड़ा बाइंडिंग मिल जाता है और उसकी ग्रेवी भी थोड़ी थिक बनती है। सब्जी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मिक्स हो जाने के बाद इसमें एक कप जितना पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हम इसकी और एक विसल करेंगे ताकि सब्जी अच्छी तरह से पक जाए। अब इसमें एक तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए मैंने तीन टेबलस्पून तेल लिया है, जिसे गरम करने के लिए रख देंगे। दो टीस्पून garam masala, दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लेंगे और डेढ़ टेबलस्पून मैंने चीनी ली है। चीनी आप अपने घर के टेस्ट के हिसाब से प्लस माइनस कर सकते हैं। oil गरम हो चुका है तो वो लाल मिर्च और गरम मसाले के ऊपर इस तरह से ऐड कर देंगे। सब्जी को मिक्स कर ले। मैंने ये पूरी प्रोसेस में oil जो हमने मुठिया फ्राई करने के लिए यूज़ किया था, वही oil मैंने सब्जी बनाने के लिए यूज़ कर लिया है, तो सब्जी का टेस्ट उससे बहुत ही अच्छा आता है। अब इसका ढक्कन बंद करके फिर से इसकी एक विसल कर लेंगे। एक विसल के बाद सब्जी में इस तरह से oil ऊपर आ जाएगा। एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। मैंने इसमें कटा हुआ धनिया ऐड कर दिया है। अब इसमें दो टेबलस्पून खजूर और इमली की चटनी या खजूर टमाटर की चटनी ऐड कर दे। अगर चटनी नहीं ऐड करना चाहते या अवेलेबल नहीं है तो आप नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। ये मिक्स हो चुका है। अब इसे ढककर आधे घंटे के लिए रहने देंगे। आधे घंटे के बाद सब्जी रेडी है। इसे एक बाउल में ले लेंगे। मैंने सब्जी को एक सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर कटा हुआ धनिया ऐड किया है। आप इस सब्जी को पूरी, पराठा और जलेबी के साथ सर्व कर सकते हो। और अभी हमने जो मेज़रमेंट लिया उससे आप आठ से दस लोगों को सर्व कर सकते हो, उतनी सब्जी रेडी होती है। और मैंने जिस तरह से बताया कि आप लहसुन खाते हो तो उसे धनिया के साथ ही क्रश करने में ऐड कर सकते हो। और सब्जी बनाने के लिए जो मुठिया हम बनाते हैं वही oil अगर आप यूज़ करोगे तो सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह की और रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।